दाइटर पीस आइनाथ जी मैं पीस आइनाथ हूँ मुंबई से आया हूँ आपके साथ रहने के लिए पहली बात यह है मैं आप लोग को दन्यवाद देना चाहता हूँ आपकी संगर्ष की वज़े से देश जाते हैं कि एक खृषी मंत्री है और उसका नाम है नरेंद्र तोमर उसके पहले हम सब समझते हैं कि सिर्फ दो आदमी देश को चला रहा है अभी दो नाम आउ रहा है नरेंद्र तोमर अभी महराष्ट्र में लोग पूछ रहा है कि यह किस चडिया का नाम है और सिर्फ दो आदमी जो आप जो देश को चला रहा है अभी यह तीन को खानून संसद में पास कर दिया कंसल्टेशन कुछ नहीं हुआ आप लोग बार बार मांगा कि हमसे कंसल्टेशन करो हमसे बात करो लेकिन यह तीनों खानून पास करने के बाद आ रहा है बात करने के लिए और बोल रहा है कि हम बिल्कुल तयार है सरकार कंसल्टेशन के लिए नेगोसियेशन के लिए हम बिल्कुल तयार है अरे यार आपने खानून में मौत की सजा पास कर दिया और अभी कंसल्टेशन हो रहा है कि आप आपको फांसी दू या गोली से मारो यह है कंसल्टेशन मौत की सजा तो पास हो गया संसर में तो अभी क्या कंसल्टेशन करेंगे उसके बारे में यह देखिए दो हजार ग्यारा में एक राष्ट्रिया कमिशन हुआ नैशनल कंज्यूमर एफेर्स ग्रूप उसका रिपोर्ट आज भी आज भी वो रिपोर्ट कंज्यूमर एफेर्स मिनिस्ट्री का वेब साइट में है और उसमें चैर्मन कांट्र चैर्मन नरेंडर मोदी कंज्यूमर एफेर्स ग्रूप उफ चीफ मिनिस्टर्स और ब्यॉर्ट्रेट्स और मोदी जी ने ये लिका वो रिपोर्ट में पॉइंट नंबर तीन भी यह रिपोर्ट में ये लिखा मोदी जी इस देश में ऐसा एक कानून होना चाहिए कि MSP के नीचे किसान और व्यापार के बीच में MSP के नीचे एक भी कोई भी लेन देन नहीं होना चाहिए कि वही महिनारेंद्र मोदी वही मांग रहा था उस समय जो आप मांग रहा है आज लेकिन मैं आपको यह बताता हूं सिर्फ MSP कानून पास करने में ज्यादा बदल नहीं आएगा जब तक प्रोक्योर्मेंट का भी गैरेंटी होगा MSP तो बड़ा पांच हजार दस हजार कह सकते हैं लेकिन अगर मैं करीद में नहीं लेता हूं तो क्या फाइदा है तो वो गैरेंटी भी होना चाहिए कि पिक अप गैरेंटी और मीडिया में मोदी जी अमिद्शा जी नरेंद्रो तोमर जी बोल रहा है कि हमको ट्रस्ट करो यू ट्रस्ट अस हम करेंगे हम कभी जब वादा देते हैं हम पूरी करते हैं आपको यह मैं यह बताना चाहता हूं दो हजार चाहुदा आप वो सरकार का मैनिफेस्टो देखो दो हजार चाहुदा में करोड़ों किसान मोदी जी को वोट दिया क्यों वोट दिया उसने वादा किया दो हजार चाहुदा आप मैनिफेस्ट अपड लीजे दो हजार चाहुदा में वादा किया हमको जब में हम पद में आते हैं बारा महीने के अंदर स्वामिनादन कमिटी रिपोर्ट को इंप्लिमेंट करेंगे और उसमें सबसे पहला सबसे पहला स्वामिनादन जी का रिकमेंडेशन में उतपादन लागत पूरी उतपादन लागत और पचास पर्सेंट बारा महीने के करेंगे वह बोला नरिंद्र मोदी जी हर स्पीच में हर बाषन में दो हजार चाओदह एलेक्शन में तो heißt ऊक खरोडों किसान उसको वोट दिया और जीत लिया कोज wonderfully और जो ऑदा किया बारह महीने के अंदर हम करेंगे बारह महीने के के अंदर क्या किया कोर्ट में एफिडाविट दिया कोर्ट में एफिडाविट दिया यह हम नहीं कर सकते हैं यह अच्छा चीज नहीं है मार्केट कराब हो जाएगा अरे किसान का दुनिया पूरा बरबात हो रहा है आप मार्केट कराब हो जाएगा आपने कोर्ट में एफिडैविट डाला की हम नहीं कर सकते हैं जो चे महीने पहले आपने किसान वर्क को वादा किया हमको elect करो, हम करेंगे 12 महीने के अंदर, वो 2014, 2015 में मना कर दिया, 2016 में उनका उनका भी नाम नहीं याद आते हैं, उनका कृषी मंतरी रादा मोहंद सिंग, वो पूरा जूट बोल दिया, सीधा, हमने ऐसा कुछ वादा नहीं किया, अरे जो मानिफेस्टों में डाला, जो पत्रक में डाला, वो बोल रहा है कि हमने ऐसा कुछ वादा नहीं किया, 2017 में, 2017 में बाजपा ने बोला, ये सरकार ने बोला, स्वामिनादन को बूल जाओ, हमारा मद्यप्रदेश देखो, शिवराज चौहान जी इतना अच्छा कर रहा है, जिस महीने उसी शिवराज चौहान का पुलीस, पांच किसान को मरा दिया गोली से, फायरिंग में पांच किसान मर गया, मंद्यप्रदेश में, और 2018 में, वित्त मंत्री अरुन जेटली साब, बजजट स्पीच में, बजजट बाशन में, पैराग्राफ, आप देखिए, पॉइंट नंबर 13 और पॉइंट नंबर 14, उसने लिखा है कि हाँ वादा किया और पूरा भी कर दिया, केल क्या था, उत्पादन लागत, तीन चार तरीका में ले सकते हैं, स्वामिय नादन जी ने कहा, पूरी उत्पादन लागत, इसने कहा, सिर्फ जो आप बीज और बी इंजली में सब, उसमें हम कर देंगे उत्पादन लागत, यह जूट बोलके, बोला कि हमने पूरा कर दिया, दो हजार अट्रा, आगस्त में, मंत्री नितिन गड़करी टेलिविशन पर बोल दिया, अरे यार जो वादा किया, वो चुनाव से पहले किया, हर पार्टी चो वादा करते हैं, चुनाव से पहले, उससे हम सो मत मारो अभी, और इन लोग का, इन लोग का आप ट्रस्ट कर सकते हैं, इन लोग का आप बिलीव कर सकते हैं कि ये वादा, जो वादा किया, वो करने वाला है, जो हो रहा है, देखो, एक साथ, एक तरफ, आपके सामने, नेगोसियेशन कर रहा है, आपके पीछे, विश्व व्यापार संगर्टन के साथ और दूसरी नेगोसियेशन चल रहा है दुनिया में सबसे बड़ा कॉर्परेट जगत के साथ मैं आपको कह रहा हूं कि आप लोग जो बैटा है यहां यह सिर्फ 3 कानून के लिए नहीं है आप पूरा देश के लिए लड़ रहे हैं जो आपका संगर्श है वो हर नागर्ग हर नागरिक का संगर्श है इस देश में देखिए वो कानून में कैसा लिका है उसमें दो कानून है APMC तीन कानून है जिसमें दो APMC और वो कानूनी अधिकार गतम कर दिया आप किसी को भी किलाव नहीं दो जासकते हैं और किसी के किलाफ नहीं जा ना केंद्रिया सरकार के किलाफ ना राज्य सरकार के किलाफ ना केंद्रिया सरकार का कोई भी अफसर के किलाफ ना राज्य सरकार का कोई भी अफसर के किलाफ और येनी अदर परसन और दूसरों लोग वो एनी अदर पर्सन काउन है कॉर्परेट जगत उनके किलाव भी सिर्फ आप नहीं जा सकते हैं मैं भी पी आई यल नहीं डाल सकता हूं मना कर दिया कोट का जूरिस्डिक्शन नहीं है इसमें यह कानूर हर नागरिक को एफेक्ट कर रहा है सिर्फ सिर्फ हमारे लिए नहीं लेकिन आप लोग हमारे लिए भी लड़ रहे हैं और और एक चीज के लिए आप लोग लड़ रहे हैं अगर आपका संगर्ष फेल होगा समझो इस देश में पीडियेस कतम हो जाएगा अगर यह युद्र किसान के खिलाफ जाएगा पूरा प्लिक डिस्रिब्यूशन सिस्टम पीडियेस वो कतम हो जाएगा और किसके हाथ में जाएगा वो कॉर्परेट जगत के हाथ में जाएगा तो आप मैं कह रहा हूं कि आप कानूनी अधिखारी के लिए यह तीनों खानून वापस ही लेना पड़ेगा उसका उसके अलावा कोई तरीका नहीं है और आप आकरी में अंत में आपकी लड़ाई और जगत के किलाफ है सिर्फ यह तीन कानून नहीं कॉर्परेट जगत के खिलाफ है जो हर किसान का हर किसान का फसल उनकी हाथ में नह जानेगा अ तैंक यू बहुत बहुत दन्यवाद और किसान मजदूर एकता जिन्दाबाद